Hello everyone, you are welcome to Bestnotestutorial. और आज हम बात करेंगे उत्तराखंड के बारे में। उत्तराखंड में हम आज स्टडी करने वाले हैं पूरी जियोग्राफी की। तो हमारे पास काफ़ी सारे मैप्स हैं जिनके ज़रिए मैं आप लोगों को बताऊंगा कि उत्तराखंड का जो टोटल हम स्टडी करने वाले हैं, चीज़ों की जो लोकेशन है उनके बारे में हम टोटल बात करने वाले हैं। तो ये सारे आपके पास मैप हैं, हम वन बाय वन सारे मैप देखने वाले हैं फर्स्ट से लास्ट तक। लेकिन मैं आप लोगों को एक चीज़ बता दूं कि जब हम जियोग्राफी की बात करते हैं, चाहे वो उत्तराखंड की जियोग्राफी हम पढ़ेंगे, इंडिया की जियोग्राफी पढ़ेंगे या वर्ल्ड की हम जियोग्राफी पढ़ेंगे, तो सभी में एक चीज़ आपको कॉमन याद रखनी है कि जो map है वो map का हमें बहुत अच्छा नॉलेज होना चाहिए। अगर map पे लोकेशन आपको सही तरीके से जानकारी है उस चीज़ की, तो आप डेफिनेटली जो फैक्ट हैं उन्हें बहुत अच्छे से याद कर रख पाएंगे। आप इस तरह के फैक्ट्स अगर बुक से करने की कोशिश करेंगे कि जैसा कि आप पढ़ रहे होंगे अभी परीक्षा वाणी वगैरह, तो उसमें भी आप लोगों को कई सारी चीज़ें माइंड से स्किप हो जाती हैं। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले map की लोकेशन देख लेनी है और जो उत्तराखंड का map है उसे बनाने का जो ट्रिक है उसे सबसे पहले समझना है। तो उसमें जो map की ट्रिक है वो आपको यहाँ से शुरू करना है। ये है आपका पौड़ी, ऑलराइट। तो पौड़ी में क्या करना है आपको, सबसे पहले आपको इस तरह से यहाँ पर सी टाइप बनाना है और आपको पौड़ी का ये डिज़ाइन देखिए, ये जो, ये जो map है आपका, ये बहुत स्टैंडर्ड map नहीं है, ये मैंने सिर्फ प्रैक्टिस के लिए बनाया हुआ है कि आप भी इसी तरह से प्रैक्टिस करेंगे तो आपको लोकेशन और कौन सा, कौन सी जगह कहाँ कहाँ टच होती है उसके बारे में एक पिक्चराइजेशन हो जाएगा। जैसे मैंने आप लोगों को कहा है कि कुछ चीज़ें हम ट्रिक से याद करेंगे, कुछ पिक्चराइजेशन से याद करेंगे, कुछ चीज़ें रटेंगे। तो यहाँ पे है आपका पिक्चराइजेशन मेथड और बहुत अच्छे से यूज करना है इसको। ऑलराइट, बहुत एडवांस तरीके से आप लोग इसे सीख सकते हैं। तो अब देखिए सबसे पहले हमें क्या करना है, पौड़ी करना है। क्यों? क्योंकि पौड़ी से देखिए कितने सारे जुड़े हुए हैं। अब नीचे से देखिए यहाँ पे आपका हरिद्वार है, ये आपका क्या है, देहरादून है। ऊपर अगर आप जाते हैं तो ये टिहरी गढ़वाल है आपका, यहाँ पे आपको मिलेगा चमोली। और अगर आप इधर नीचे की तरफ आ जाते हैं तो ये है आपका अल्मोड़ा, और अल्मोड़ा के नीचे आपको नैनीताल मिलेगा। ऑलराइट, तो आपको one two three four five and six यहाँ तक आप देखेंगे, ठीक है। तो सिक्स जो हमारे डिस्ट्रिक्ट हैं, जो ज़िले हैं, वो किससे जुड़े हुए हैं, आपके पौड़ी से जुड़े हुए हैं। तो एक क्वेश्चन आपका ये क्लियर हो जाता है। सिर्फ आप देखिए पिक्चराइजेशन करने से आपको इतनी बात पता चल चुकी है। अब देखिए कभी अगर आप अपने map के हिसाब से पढ़ेंगे तो आपको कभी कंफ्यूजन ये नहीं होगा कि ये जो पिथौरागढ़ है, ऑलराइट, ये आपका क्या है, पिथौरागढ़ है, और ये है आपका चमोली, और ये है आपका उत्तरकाशी। तो आपको अगर आ, उसमें क्वेश्चन आता है कि कोई दर्रा उत्तरकाशी और पिथौरागढ़ के बीच में है। तो आपको कभी कन्फ्यूजन नहीं होगा क्योंकि ये दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए नहीं हैं। तो जब भी अगर आपको ऑप्शन में देखना होगा तो आपको चमोली और पिथौरागढ़ ही मिल मिलता है साथ में। ऑलराइट, यहाँ पे एक चीज़ और आती है कि जो नीचे है वो है आपका चंपावत। तो चलिए अब यहाँ से हम एक बार फिर से इसे दोबारा से देखते हैं। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, आ, सबसे पहले अगर आपको map बनाना है तो आप इस तरह से यहाँ पर कोई एक गोला खींच लीजिए। ये हो गया आपका पौड़ी। पौड़ी के बाद आपको एक लाइन यहाँ पे खींचनी है, एक लाइन इस तरह से आप यहाँ पर खींच सकते हैं। अगर बहुत स्टैंडर्ड खींचते हैं, खींचने की कोशिश करेंगे तो बेस्ट है, लेकिन अगर स्टैंडर्ड नहीं भी खींचते हैं तो आप सिंपली ये कर लीजिए। ओके, इस तरह से आप लोग, ये आपका हो गया पौड़ी। इस तरह से आपका यहाँ पे नीचे हरिद्वार वाली ये लाइन है। अगर इधर जाएंगे आप तो इधर देहरादून आप लोगों को मिल जाएगा, ऊपर जाएंगे तो ये टिहरी हो जाएगा। आपको एक लाइन आपको इस तरह से खींच लेनी है जिससे आपको पता चल जाए कि ये दोनों अल्मोड़ा और आपका ऊपर चमोली, ये दोनों चीज़ें इससे अलग हो गई हैं। और एक लाइन आप इस तरह से इसे जोड़ लेंगे। अब इनको धीरे धीरे आप लोग यहाँ से बढ़ाइए। ऑलराइट, तो यहाँ नीचे आपका ये ट्रायंगल शेप में है, यहाँ पर आप ऊपर इसको बहुत स्टैंडर्ड नहीं बनाना है आपको। ऑलराइट, कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको बहुत स्टैंडर्ड बनाना है, तब आप इन्हें इस तरह से जोड़ना शुरू कर दीजिए। आप पौड़ी को सेंटर पॉइंट पौड़ी को मान के चलिए तो आप इजीली पूरा बनाना शुरू कर देंगे। यहाँ पे आपका ट्रायंगल है, देखिए एक ये आपका ट्रायंगल था और एक आपका ये आपका ट्रायंगल आपको मिल गया बागेश्वर का। और बाकी इधर आपकी ये बॉक्सेस टाइप है, ये बॉक्स आपको एक यहाँ पे बनाना है, एक बॉक्स आपको यहाँ पे बनाना है रेक्टेंगल, और इस तरह से ये आपका बन गया। तो ये आपका एक खाका आपके दिमाग में बैठ जाएगा पूरी तरह से पिक्चराइजेशन करके कि ये हो गया आपका उत्तराखंड का map. अब चलते हैं फर्स्ट वाले, जो हमारा फर्स्ट map है वन बाय वन। ये आपको ये जो पीडीएफ मिलेगी, ये पीडीएफ आपको करनी क्या है कि इस पीडीएफ को आपको हर दो तीन दिन में एक बार प्रैक्टिस ज़रूर करना है इस पूरे पीडीएफ को, जिससे कि आपको सारी चीज़ें, जितनी चीज़ें इसमें आप लोगों को दिखें उन चीज़ों को आप प्रैक्टिस कीजिए। प्रैक्टिस किस में करना है, ब्लैंक वाला, जैसे आपने फर्स्ट वाली ये वाला हम देखते हैं। ऑलराइट, अब आपको ये सारी चीज़ें आपने यहाँ पर पढ़ ली हैं, अभी वन बाय वन हम इनको पढ़ने वाले हैं। तो सारी चीज़ें शॉर्टकट भी मैं आप लोगों को इसके बताऊंगा कि आपको शॉर्टकट किस तरह से करने हैं, ट्रिक से किस तरह से याद करनी है। तो चलिए यहाँ से शुरू करते हैं फर्स्ट वाला। तो जैसे आपने ये वाला map याद किया है, तो इस वाले map को याद करने के बाद आपको ब्लैंक वाले map में चले जाना है। इधर जो हमारा ब्लैंक वाला map था उसमें आप क्या करेंगे, उसे पूरा प्रैक्टिस करेंगे। जैसा कि मैंने आप लोगों को कहा था कि कम से कम आप जो मैप्स मैंने आप लोगों को सेंड किए थे ग्रुप में, वो आप लोगों ने प्रिंट आउट कर लिए होंगे। तो चलिए अब यहाँ से शुरू करते हैं शुरुआत से। आपके पास ये कौन सा है, ये बिल्कुल आप लिए आपके दिमाग में क्लियर होना चाहिए। ये है आपका उत्तरकाशी, और उत्तरकाशी जो है ऊपर की तरफ, यहाँ से ध्यान दीजिए, उत्तरकाशी के ऊपर क्या है आपका तिब्बत है। ऑलराइट, यहाँ आपका क्या है तिब्बत। ऊपर यहाँ पे मैं टी लिख देता हूँ, ये आपका तिब्बत है, ये आपका उत्तरकाशी है। तो या तो उत्तरकाशी और तिब्बत के बीच में दर्रे होंगे, या तो उत्तरकाशी और चमोली के बीच में दर्रे होंगे। नीचे देखिए कोई दर्रे नहीं है, इनमें आपको कोई दर्रे नहीं मिलेंगे, तो आपको कन्फ्यूजन ही दूर हो जाएगा। ऑलराइट, कि यहाँ कोई दर्रे है ही नहीं, जितने भी दर्रे हैं वो इस लाइन में हैं आपके। ओके, तो आप इस तरह से ये कर्व आपको पिक्चराइजेशन से याद हो जाएगा कि ये कर्व में आपके पूरे दर्रे हैं। तो अगर नीचे का कोई भी आता है ऑप्शन में तो ऑब्वियस सी बात है कि वो आपका आंसर नहीं होगा। इधर आपका ऊपर तो हो गया आपका तिब्बत हो गया, इस साइड की तरफ आप देखेंगे तो ये हिमाचल प्रदेश हो गया। अब इसमें देखते हैं कौन-कौन से दर्रे हैं। तो हिमाचल और जो आपका ऊपर उत्तरकाशी है, उत्तरकाशी के बीच में एक ही है, वो है आपका श्रीकंठ। ओके, श्रीकंठ आपको ध्यान रखना है, ये आपका है श्रीकंठ। अब आपके बीच में जो बचे हैं थांगला, मुलिंगला, नेलंग और सांग चोकला, तो इसमें आपको एक फॉर्मूला याद रखना है, ये भी आपको ग्रुप में पीडीएफ में मिल जाएगा। उत्तरकाशी और तिब्बत के बीच के जितने भी आपके दर्रे हैं वो है नेलंग उठ तब मूली का साग थाली में खा। तो फॉर्मूला आप पूरा लिख लीजिए कि नेलंग उठ, यहाँ पे आपको लिख के दे देता हूँ, नेलंग उठ तब मूली का साग थाली में खा, थाली में खा। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका थांगला, मुलिंगला, नेलंग और साग चुगला, ये सारे किस्में हैं। यहाँ पे उठ से आपका उत्तरकाशी है और तब से है तिब्बत। अब बाकी चीज़ें आप रिलेट कर सकते हैं, नेलंग हो गया, मुलिंगला हो गया, सांग चोकला हो गया और थांगला हो गया। ऑलराइट, ये सारी चीज़ें हो चुकी हैं आपकी। अब अगला वाला देखते हैं। अगला वाला जो है आपका, यहाँ पर एक कालिंदी है आपका, कालिंदी। तो ये जो कालिंदी है इसको आपको हमेशा जब भी आप कालिंदी पढ़ेंगे तो ऊंची कालिंदी पढ़ेंगे, ऊंची कालिंदी या उच्च कालिंदी, जो भी आपको पढ़ना है, उच्च कालिंदी या ऊंची कालिंदी। इससे क्या होगा कि आपको जो उत्तरकाशी है और चमोली है इसके बीच में आपका क्या है, कालिंदी है। तो उच्च कालिंदी हो गया। और जो पहला फॉर्मूला था वो था आपका नेलंग उठ मूली का, मूली का साग थाली में खा। अब इसके बाद आपके पास में आता है पूरा जो आपका तिब्बत और चमोली के बीच में जितने दर्रे हैं उनके बारे में देख लेते हैं कि जो पूरा है। आ, लेकिन उससे पहले पहले हम इन सारी सारी जो हैं इनको देखने के देखने से पहले यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। तो ये जो सुंदर ढूंगा है, क्योंकि इन्हीं से पूछा जाएगा, जैसे कालंदी हो गया, श्रीकंठ हो गया, सुंदर ढूंगा हो गया, इनसे काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपको जो याद करना है सुंदर ढूंगा के लिए कि चबा सुंदर, ठीक है, अगर आप गढ़वाली हैं या मीन्स उत्तराखंड से बिलोंग करते हैं तो आपको पता होगा कि जो ढूंग बोलते हैं वो पत्थर के लिए बोलते हैं, राइट। तो चबा सुंदर ढूंगा मीन्स आपको क्या करना है, जो ढूंग हैं, पत्थर हैं, उनको चबाना है। तो च से आपको पता है कि ये चमोली हो गया और ये हो गया आपका बागेश्वर। अब कई बार ये क्वेश्चन आता है कि चमोली जो च है उससे चंपावत भी हो सकता है, लेकिन आप लोग देख सकते हैं कि जैसे map में अगर आप देखेंगे कि चंपावत का यहाँ कोई कनेक्शन नहीं है, ये किससे है, चमोली से ही जुड़ा हुआ दर्रा है। ओके, दर्रा होता क्या है, दर्रा दो पहाड़ियों के बीच में क्या होता है, एक वे होता है, एक रास्ता होता है, बारीक रास्ता कहीं जाने के लिए, दूसरी तरफ जाने के लिए। तो सुंदर ढूंगा का हो गया चबा सुंदर ढूंगा, ऑलराइट, चबा सुंदर ढूंगा, इससे पता चल चल जाएगा। ऊंची कालिंदी से आपको यहाँ पर पता चल जाएगा कि उच्च कालिंदी हो गया है। अब एक यहाँ पर आ जाते हैं, इससे आपको डायरेक्टली आप लोगों को पता चल जाएगा कि ये कौन सा वाला है। तो ये है आपका लासपा। तो लासपा के लिए आपको याद रखना है चप्पल, चप्पल, ठीक है। लासपा के लिए क्या याद रखना है, बिल्कुल चप्पल। तो जितनी बार आप दिन भर में अपना चप्पल देखेंगे आपको याद आएगा कि एक जो है चप्पल से ल से हो गया आपका लासपा, ओके, च से हो गया आपका चंपावत, ये जो है आपका यहाँ पे चंपावत, और ऊपर है आपका पिथौरागढ़। तो पिथौरागढ़ और जो चंपावत है उसके बीच में जो है वो कौन सा है, आपका लासपा दर्रा है। अब आ जाते हैं आपका जो चमोली में है, चमोली में और चमोली और तिब्बत के बीच के ये सारे जो आपको दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे, आ, नीति, किंगरी, बिंगरी, डुंगरीला, बालचा, घाटलिया, कोई, भ्यूंडार और सरसला, तंजुम, चोर होती और लंबक लमलग। तो इन सबको हम देखेंगे कि किंग के, इसमें मैं आप लोगों को शॉर्टकट लिख के दे देता हूँ, और जो वीडियो के साथ साथ मैं आप लोगों को ये भी बता दूं कि जो ये पीडीएफ है ये आपको ग्रुप में मिल जाएगी। तो साथ ही साथ आप लिखते हुए चलिए, क्योंकि लिखते हुए आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी जो रोज़ की क्लासेस हैं। किंग के बलवान साले की नीति में कोई, देखिए जो हमने अभी देखा था यहाँ पर आप देख सकते हैं, कोई मुंडा, मुंडा चोर नहीं, किंग के बलवान साले की नीति में कोई मुंडा चोर नहीं। ये बार बार अगर आप पढ़ेंगे तो ये आपके फ्लो में आ जाएगा। अब जो किंग से है, किंग से आपका किंगरी बिंगरी हो गया, और जो बलवान है, बलवान से आपको बाल चाधुरा, बाल चाधुरा यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर आप उसे नोट कर सकते हैं बाल चाधुरा। और उसके बाद है साले, साले से आपको शलसला, ये जो है आपके पास में। नीति, नीति हमें बहुत अच्छे से सभी को याद होता है। नीति में, में से माणा, नीति माणा, ये लास्ट के विलेजेस हैं। और कोई से कोई है मुंडा, मुंडा से आपको थोड़ा सा इसको चेंज करना है, जैसे मुंडा से म्यूंडार, मुंडा से म्यूंडार घाटी जो है। और उसके बाद है आपका चोर होती, यहाँ से चोर से आपका चोर होती हो गया। तो इतनी आपकी क्या है टोटल। अब इन्हें एक बार देख लेते हैं कि मैंने कहा किंग के बलवान साले की नीति में कोई मुंडा चोर नहीं। होपफुली आप लोगों ने लिख लिया होगा। तो ये सारी नीति किंगरी बिंगरी, माणा, डुंगरीला, बालचा, घाटलिया, कोई, भ्यूंडार, और इसे भ्यूंडार भी पढ़ा जाता है, भ्यूंडार, सलसला, तंजुम, चोर होती और लमलग, ये सारे आपके हो गए। ऑलराइट, अब आ जाते हैं यहाँ पर पिथौरागढ़ का जो है वो है आपका लिपुलेख, गुंजी, दारमा, नवीधुरा, मानसिया, लंपिया, ऊँटा जयंती और लेवी। तो आपके जो पूरे पिथौरागढ़ से तिब्बत, देखिए ध्यान दीजिए, एक आपका नीचे है लासपा, लासपा के लिए आपको पता चल गया चप्पल, लेकिन जो ऊपर हैं वो काफ़ी सारे दर्रे हैं, तो वो आपको देखने हैं। तेरे पितरों की जयंती पर नवीन लेख लिखूंगा। तो पिथौरागढ़ के जितने जो दर्रे हैं जो तिब्बत से मिल, मिलाते हैं ना, वो उसके लिए आप शॉर्टकट लिख लीजिए, तेरे पितरों की जयंती पर नवीन लेख लिखूंगा। ये आपका टोटल जो दर्रे हैं वो इसमें आ जाएंगे आपके। तो तेरे पितरों की, तो तेरे से आपको तिब्बत और पितरों से पिथौरागढ़, ठीक है, की जयंती, जयंती से आपको पता चल जाना चाहिए कि ऊटा जयंती पर नवीन, नवी से आपको नवी धुरा जो आपका है, इसे आप लोग एक सामने लिख लीजिए जिससे आप वीडियो के साथ साथ आप प्रैक्टिस कर, कर पाएंगे। तो यहाँ पर हो गया आपका नवी धुरा।
लिखूंगा, लिपुलेख और लंपिया धुरा और लेविया धुरा, ये लंपिया धुरा, ये हो गया आपका लंपिया धुरा और लेवी धुरा और आपका ऊटा जयंती, जो जयंती से हमने देखा ऊटा जयंती, नवी से नवीन लेख लिखूंगा। ओके, सो ये हो गया का लिपु लेख। ये तो हो गई आपकी बात कि शॉर्टकट के ज़रिए हमें किस तरह से याद रखना है, लेकिन मैं आप लोगों को बेस्ट जो तरीका है वो आपका पिक्चराइजेशन मेथड है। आप क्या कीजिए कि बार बार अगर आपने इसे देखा होगा कि लिपुलेख यहाँ पर अगर आपने बार बार देखा है कि लिपुलेख यहाँ पर है, लिपुलेख के नीचे गुंजी है, दारमा है, नवीधुरा है, मानसिया है, लंपिया, ऊटा जयंती, ये सारी चीज़ें आप लोग आप लोगों ने यहाँ पर देखी हैं तो डेफिनेटली आप इन्हें कभी गलत नहीं कर सकते अगर आपने इन्हें पिक्चराइजेशन किया है। अब देखिए इसको करने का इनके दो स्टेप हैं। फर्स्ट स्टेप ये है कि इन्हें आप बहुत बार पढ़िए कि थांगला, बार बार इस तरह से आप राउंड करके इनको पढ़िए। जब आप लोगों को ये मैप मिल जाएंगे तो आप बार बार क्या करेंगे, इनको इसी जगह पर लिखेंगे, जैसे थांगला, मुलिंगला, नेलंग और सांगचुकला, ये आपको यहाँ पर लिखने हैं बार बार। जब आप मैप आपने प्रिंट आउट करवा लिए हैं तो बार बार आप इनको यहाँ पर लिखिए, तो कभी भी आपके एग्जाम में गलत नहीं होगा। जो शॉर्टकट ट्रिक बताई है उससे भी आ, कई बार याद नहीं होता है तो आप बार बार पेंसिल से एक ब्लैंक मैप लीजिए और उस ब्लैंक मैप में क्या करना है, आपको चीज़ों को उनकी जगह पर लिखना है। जैसे ये पूरा ब्लैंक मैप है तो यहाँ पर आप लिखेंगे थांगला, मुलिंगला, नेलंग और सांगचुकला। उसके बाद आप यहाँ पर दो ऐसे मार्क बनाइए, ठीक है, मार्क बनाकर छोड़ दीजिए। ये देखिए दर्रे दर्रे की प्रैक्टिस के लिए आपको क्या करना है, ये आपको प्रैक्टिस करनी है और इन चीज़ों को आपको जगह जगह पर यहाँ पे मार्क कर लेना है। अब उसके बाद आप प्रैक्टिस करेंगे कि जो ये वाला है, ये वाले दर्रे कौन से हैं, तो ये वाले दर्रे आपके थांगला, मुलिंगला, नेलंग और सांगचुकला, ठीक है। नेलंग ने मूली का साग थाली में खाया, इस तरह से भी आप इसे याद रख सकते हैं। एक शॉर्टकट जो पिछला मैंने आप लोगों को बताया था उसके बजाय आप ये भी लिख सकते हैं, नेलंग ने मूली का साग थाली में खाया, थाली में खाया। अब इस इस फॉर्मूले को आपको कहाँ पर लिखना है, आप वो फॉर्मूला यहाँ पर लिखेंगे। ऑलराइट, जो बाकी फॉर्मूले हैं वो भी आप जगह जगह पर देखकर लिख सकते हैं उनको, और इस तरह से आप इनको प्रैक्टिस करेंगे तो डेफिनेटली आपको सारी जगह बिल्कुल लोकेशन वाइज प्रैक्टिस हो जाएंगी। अब आते हैं नेक्स्ट जो मैप है उस पर।
तो यहाँ से आप लोगों का सेकंड जो मैप है वो शुरू होता है और इसमें आप लोगों को बहुत क्विकली ये सारी चीज़ें याद रखनी है। जैसा कि हमने ऊपर देखा था, यहाँ से और यहाँ तक आप लोगों के सारे जो बुग्याल हैं और ग्लेशियर हैं वो सारे इस इलाके में होते हैं। तो ये कुछ आप लोगों को इस तरह से याद रखना है, ऑलराइट। इस तरह से आप लोगों का नीचे वाली पोर्शन में आपको लोकेशन याद रखनी है इन चीज़ों की, तो आप इजीली इन चीज़ों को याद रख पाएंगे। तो पहला है आपका ऑर्डिनेंस फैक्ट्री और DEL और ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक। आपको ये चीज़ें बस इसी तरह से नाम याद रखने हैं और इनकी लोकेशन याद रखने की कोशिश करनी है। सिर्फ पिक्चराइजेशन करके देखकर आपको याद रखना है ना, इन्हें रटना नहीं है आपको, क्योंकि इसके बाद में आप लोगों को एक पीपीटी में बहुत प्रॉपर तरीके से आप लोगों को शॉर्टकट के ज़रिए सारे शॉर्टकट आप लोगों को मिलेंगे, तो आप लोगों को ये सारी चीज़ें उससे याद हो जाएंगी। लेकिन अभी आपको पिक्चराइजेशन का की हेल्प लेनी है। तो यहाँ पर हो गया आपका ऑर्डिनेंस, डीएल, ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक्स। जब हम वन लाइनर करेंगे आप लोगों को याद हो जाएंगे। BHEL ये आपको यहाँ पर है, तो आपको पता चल रहा होगा कि मैं अगर आप लोगों को ना भी बताऊं तो ये आपका हरिद्वार है, ये आपका देहरादून है, हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। पौड़ी में देखेंगे BE, तो ये आपका कोटद्वार। मैग्नेसाइट की बात करें तो मैग्नेसाइट आपका नीचे आपको यहाँ पर मिलेगा। नीचे है आपका नैनीताल में HMT, Ramgarh में, और कागज़ उद्योग आ, एशिया का आ, में काफ़ी बड़ा माना जाता है, सबसे ज़्यादा यहाँ पे कागज़ का प्रोडक्शन होता है, इसलिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि कागज़ उद्योग आपको याद रखना है। फिर है आपका क्राफ्ट डिजाइनिंग केंद्र। जब आप लोग इसे पढ़ रहे होंगे तो आप लोग इसे जूम कर सकते हैं और आपको किसी चीज़ यहाँ पर दिखाई ना दे तो ये आपका क्राफ्ट डिजाइनिंग केंद्र ये आपका उधम सिंह नगर में है, और HMT का आपका नैनीताल, और उसके ऊपर आप देख सकते हैं जो मैग्नेसाइट है वो हमारा मिलता है हमको अल्मोड़ा में। हम नेक्स्ट जो map है उसे देखते हैं। यहाँ पर है आपके कुछ जो इंस्टीट्यूशन है उनके बारे में। तो यहाँ पर है आपका आयुर्वेदिक यूनिवर्सिटी। आयुर्वेदिक यूनिवर्सिटी आप इसे हरिद्वार आप लोगों को पता होगा, लेकिन जो इग्नू का है और ITI, ये दो इंस्टीट्यूशन आपको यहाँ पर याद रखने हैं, देहरादून और आपका उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी का जो है वो, और IIM, ये आपके उधम सिंह नगर में। बस आपको ये आ, याद रखनी है चीज़ें। और फिर आपका है नीचे, अब हम बात करेंगे यहाँ से सारे जो हमारे ग्लेशियर्स हैं।
अब हम बात कर रहे हैं, अब हम सभी लोकेशन देखेंगे कि जो बुग्याल हैं उन बुग्यालों की लोकेशन देखेंगे। तो सबसे पहले हम देख रहे हैं चमोली की जो लोकेशन है बुग्याल की, तो ये है हमारा चमोली। बार बार जब हम map देखेंगे तो आपको डेफिनेटली चीज़ें समझ में आ जाएंगी और लोकेशन सभी की पता चलती रहेगी। तो चमोली के जितने भी बुग्याल हैं उन्हें हम देखेंगे और उसके लिए आप एक बहुत ही अच्छा मैंने एक श्लोक टाइप बनाया है, तो आप उसे याद रखिए। पूरा हम साथ में लिखते हुए चलेंगे पहले, तो आप लिखिए उसे कि चौफिट बेदी रूप कुंवारी, ठीक है, चौफिट बेदी रूप कुंवारी, चौफिट बेदी रूप कुंवारी, सतो पंथ फूलों की घाटी, फूलों की घाटी। इसे बार बार आपको रिपीट करना है जिससे आपको ये याद हो जाए। बिल्कुल इसी तरह से चौफिट बेदी रूप कुंवारी, सतोपंथ फूलों की घाटी, औली गुरुसो चित्र अली, चित्र अली। तो इस तरह से चौफिट बेदी रूप कुंवारी, सतोपंथ फूलों की घाटी, औली चित्र औली गुरसो चित्र अली, कैला बद्रीनाथ में फैला, कैला बद्रीनाथ में फैला, रता कोण लक्ष्मी घस्तोली, रता कोण, रता कोण लक्ष्मी घस्तोली, घस्तोली, देखो बगजी बुग्याल चमोली, देखो बगजी बुग्याल चमोली। तो अब आपको इसे एक पोइम की तरह बोलते रहना है और आपको ये याद हो जाएगा, बहुत अच्छे तरीके से याद हो जाएगा। चौफिट बेदी रूप कवारी, सतोपंथ फूलों की घाटी, औली गुरसो चित्र अली, कैला बद्रीनाथ में फैला, रता कोण लक्ष्मी घस्तोली, देखो बगजी बुग्याल चमोली। तो बार बार जब आप इसे आ, बोलेंगे तो आप लोगों को ये याद हो जाएगा। और फिर आप लोगों को सारी जितने भी यहाँ पर है आप देख सकते हैं, औली हो गया, बगजी हो गया, गुरसो हो गया, चित्र अली, चित्रकाठा, चौफिट बेदी रूप कुंवारी और कल्पनाथ हो गया, रूपकुंड हो गया, ये सारी चीज़ें ये तो आपके फिर उसमें आ जाएंगे, कुंड में आ जाएंगे। ये भी मैं आप लोगों को शॉर्टकट के जरिए बताऊंगा। लेकिन जैसे चौफिट हो गया, बेदी हो गया, बेदनी हो गया, फिर आपका रूप हो गया, कंवारी हो गया, सतोपंथ, फूलों की घाटी, औली, गुरसो, चित्रकाठा, ठीक है। अली से है पुष्पावली, ध्यान रखिए अली जो मैंने आपको फॉर्मूले में लिखवाया है ना, आप लोगों ने लिख लिया होगा, तो वो आपका है अली, वो है पुष्पावली से मैंने अली को बनाया है। तो जो अली आएगा वो है आपका किससे, पुष्पावली से, पुष्पावली से। ऑलराइट, कैला, कैला जो है वो कहाँ पर है, वो है बद्रीनाथ में। तो इस तरह से आपको याद रखना है, कैला बद्रीनाथ में फैला। उसके बाद है रताकोण हो गया, लक्ष्मी घस्तोली, ये सारे के सारे आपके कहाँ पर हैं, ये सभी आपके चमोली में हैं। तो अब चलिए अगला देखते हैं। अगला है आपको उत्तरकाशी की याद करने हैं, जो उत्तरकाशी में सारे आपके हैं वो आपको याद करने हैं। तो उत्तरकाशी में क्या है, उत्तरकाशी तपोवन केदार पवाली काठा कुश कल्याण दयारा गुलाबी कांठा, इस तरह से आपको याद रखना है इसको। उत्तरकाशी इस तरह से याद रखिए उसको, उत्तरकाशी में तपोवन केदार भवाली कांठा, ठीक है, केदार पवाली काठा कुश कल्याण, कुश कल्याण दयारा गुलाबी काठा, इस तरह से आपको ये याद रखना है। तो ये आप साथ में लिखते हुए चलेंगे तो आपको बहुत अच्छे से ये सारी चीज़ें आपका सीक्वेंस से बनते जाएंगे और आप इन्हें याद कर पाएंगे। तो देख सकते हैं आप, केदार खर्क हो गया आपका, केदार कांठा हो गया, पवाली कांठा हो गया, मानिक, हरका दून और कुश कल्याण, ये सारी आप लोगों को यहाँ पर मिलेंगे। तो अभी जो है हम इन्हें कंप्लीट नहीं कर रहे हैं, हर टॉपिक में हमें थोड़ा-थोड़ा अभी पढ़ रहे हैं, सिर्फ लोकेशन देखने की कोशिश कर रहे हैं और map पर ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को हम कर पा रहे हैं, कर पाएंगे इस वीडियो के बाद और देख पाएंगे कि कौन सी चीज़ की लोकेशन कहाँ पर है। और साथ ही साथ कुछ छोटी-छोटी हम मैंने यहाँ पे जानकारियाँ लिखी रहती हैं, तो आप जितनी बार इन map को देखेंगे उतनी बार अगर आप इन चीज़ों पर भी ध्यान देंगे। 1865 प्रथम जो वन कानून बना था वो 1865 में बना था। अब हम बागेश्वर में आ जाते हैं तो कफनी पिंडारी ग्लेशियर हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं। नीचे अगर हम टिहरी में देखेंगे तो हमें यहाँ पर मिल रहे हैं जौराई, खतलिंग, कोटली और मासर ताल। तो ये तो आपका ताल में आ जाते हैं।
तो जो नेक्स्ट हमारे पास map है आ, इसमें हमने काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर मैंने इन्फॉर्मेशन के लिए लिखी हैं। तो आप इसे मूव करते हुए जाइए, इसे जूम करने के बाद अगर आप मूव करते हुए आप आ, एक तरह से आप देखिए कि आ, अगर हम यहाँ से शुरू करते हैं, राइट, हरिद्वार से शुरू कर रहे हैं हम, तो हरिद्वार को संस्कृत नगरी कहा जाता है। अगर आप ऊपर चलेंगे ऊपर को तो आपको ग्रीन सिटी दिखेगी। एक तरफ से आप इसे ट्रैवल करते हुए ऐसा सोचिए कि मैं ट्रैवल कर रहा हूँ पूरे उत्तराखंड में, तो यहाँ से आपका दिखेगा आपको कि ऋषिकेश में आपको हर्बल गार्डन दिखेगा। संस्कृत नगरी से आप आगे चले हैं तो आप यहाँ पर देहरादून गए, आपने हर्बल गार्डन देखा, ओके, और फिर आप इसे ग्रीन सिटी आप लोगों को पता चला। विनोग आपको दिखेगा कि आगे जाके आप लोगों ने देखा कि विज्ञान धाम आपको देखने को मिला। फिर आगे जाके आप लोगों को विज्ञान धाम दिखा, तो विज्ञान धाम में आप लोग देख सकते हैं। फिर आप आगे गए तो यहाँ पे आपको दयारा बुग्याल दिखा। तो विनोग क्या है आपका? विनोग आपका है वर्ल्ड लाइफ सेंचुरी, जो कि कहाँ पर है आपका? आ, अगर आप आगे चल के देहरादून, ये क्योंकि आपका क्या है देहरादून का है और मसूरी का जो इलाका है वहाँ आप गए हैं। अगर आप इधर को देखेंगे तो रुपिन सुपिन आपको ग्लेशियर दिखेंगे। और जो दयारा बुग्याल है उसको ढूंढने का जो श्रेय है वो चंद्रप्रभा संतवाल को दिया जाता है। आगे हम ट्रैवल करेंगे तो हमें बगजी सतोपंथ और हेमकुंड देखने को मिलेंगे। और गोहना ताल, गोहना ताल आप लोगों को यहाँ पर मिलेगा, जो कि आपके चमोली में है। चमोली से आगे आपको बेदनी और काचुला खर्क, काचुला खर्क आपको याद रखना है। आ, और आप लोगों को इससे रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन होगी अगले उसमें मिल जाएगी। तो नेक्स्ट है आपका उत्तरकाशी, आ, और यहाँ पर उत्तरकाशी में, सॉरी उत्तर का वाराणसी, उत्तरकाशी आपका यहाँ पर है, सॉरी उत्तर का वाराणसी जो बोला जाता है वो बागेश्वर को कहा जाता है और वहीं पर आप लोगों को हर्षिल मिलेगा, ओके। और मिनी कश्मीर, फिर आप जाएंगे मिनी कश्मीर में तो आप देखिए कि आप ट्रैवल कर रहे हैं, यहाँ से आप ट्रैवल करते हुए आ रहे हैं। तो ये एक अच्छा मेथड है जहाँ से आप लोगों को ये सारी चीज़ें याद हो जाएंगी। और उत्तर का वाराणसी तो आपको बोला जाता है हर्षिल को, और अगर आप उत्तर के काशी की बात करें तो वो बोला जाता है विभांडेश्वर को। और उसके बाद नीचे आप चलेंगे तो आपको मिलेगा द्वारहाट, रानीखेत और झील नगरी और काठगोदाम, कुमाऊं का द्वार। तो कुछ चीज़ें आप लोगों को पता चली होंगी कि अगर आप इस तरह से आप ट्रैवल करेंगे ऊपर की तरफ से तो आपको क्या-क्या चीज़ें मिलेगी। तो आप लोगों को एक खुद को एक चैलेंज देना है, आराम से इसे map को इस तरह से रखिए। और जो आपका ब्लैंक map है, जो मैंने आपको ब्लैंक map दिया है, उसको आपको क्या करना है, एक तरफ से उसमें ट्रैवल करना है। ट्रैवल करते हुए हर एक map को एक एक बार आपको लेना है और उस ब्लैंक map में आपको ट्रैवल करना है एक तरफ से। तो आपको कौन कौन सी चीज़ें दिखाई देती हैं वो हर हर डिस्ट्रिक्ट में आप लोगों को देखनी है। राइट, चलिए अब आगे चलते हैं। अब यहाँ पर एक चीज़ मैंने नीचे लिखी है, मंदिरों की नगरी द्वाराहाट को कहा जाता है, ये इम्पोर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। और जगत सिंह चौधरी जंगली, तो जंगली इनका टाइटल ना टाइटल है जगत सिंह चौधरी जंगली। अब यहाँ कुछ चीज़ें हैं, इनके बारे में देखते हैं कि जो map में अलग-अलग चीज़ें इसलिए लिखी हुई हैं कि अगर एक ही map में आप सारी चीज़ें लिख लेंगे तो आप लोग याद नहीं कर पाएंगे उन्हें। बार-बार, हर बार आपको अलग चीज़ देखने के लिए ट्रैवल करना है। तो यहाँ से फिर से शुरू करते हैं, हरिद्वार में कुछ नहीं है, ऊपर चलते हैं कालसी। तो कालसी आप लोगों को जॉली ग्रांट हो गया और जौनसार सबसे बड़ा दून हो गया, फिर आपको चक्राता मिलता है, फिर आप कालसी होते हुए आप इधर जाएंगे चिन्याली सौड़ आपको यहाँ पर मिलेगा उत्तरकाशी में। ऊपर देखिए आपको रुपिन और सुपिन ग्लेशियर फिर से दिख रहे होंगे। तो बार बार इनकी जो लोकेशन है वो आप लोगों को बार बार दिखेगी, जितनी बार आप map देखेंगे तो आपको ऑलरेडी ये चीज़ें देखने को मिलेंगी। फिर आप आ जाते हैं यहाँ पर आपका रुद्रप्रयाग है। रुद्रप्रयाग का नाइनटीन नाइन्टी सेवन में बना था। इसको आप लोगों को याद रखना है कि एक फार्मूला है बहुत छोटा सा, बरूच, ओके, रुद्रप्रयाग और चंपावत और बागेश्वर, ये तीनों नाइन्टी नाइनटीन नाइन्टी सेवन में बने थे। तो बरूच आप याद रखिए। बरूच से उसके बाद आप आते हैं, जितनी बार आपको बरूच वर्ड याद रहेगा उतनी बार आपको 97 आपको याद रखना है। और जो सर्वाधिक ताल और सर्वाधिक अभयारण्य आपके कहाँ पे हैं, चमोली में है। सतोपंथ आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा ग्लेशियर, क्योंकि फिर काचुला खर्क मैंने आपको अभी बताया था कि काचुला खर्क बार बार आपको ये नाम देखने को मिल रहा है। 1997 जैसा मैंने आप लोगों का था बरूच, ओके, तो बागेश्वर यहाँ पर है आप लोगों का और चंपावत यहाँ पर है। तो ये तीनों क्या थे आपके 1997 में बने थे। अब यहाँ चले जाते हैं, अगर हम पिथौरागढ़ घूमने जा रहे हैं तो सिंगल चीज़ें इसलिए लिखी हुई हैं कि आप लोग अच्छे से उनको क्लियरली देख पाएँ। तो नैनी सैनी यहाँ पर आपको मिलेगा, मिलम यहाँ पर आपको मिलेगा। उसके बाद आप नीचे चलेंगे अस्कोट, अस्कोट के बाद है आपका राजी, राजी जो जनजाति है वो यहाँ आपको मिलती है। और साथ में आपका लिपुलेख दर्रा, राइट, लिपु लिपुलेख दर्रा आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो आप धीरे धीरे नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को इन्फॉर्मेशन धीरे धीरे आप लोगों को क्या करना है, ट्रैवल करते हुए आना है। नानक मत्ता जो जगह है वो चंपावत में है आपका। और उत्तराखंड का जो पामीर कहा जाता है, दूधा तोली को कहा जाता है। ये मैंने map के बाहर लिखा हुआ है, ऑलराइट, क्योंकि जो दूधा तोली रेंज है वो आपको यहाँ मिलेगी पौड़ी में। और फिर जैसे मैंने आपको यहाँ पर ये बताया था राजी, तो यहाँ आपको मिला है बोक्सा और थारू। बोक्सा और थारू की जो लोकेशन है वो यहाँ देखिए, थारू आपको यहाँ पर भी मिलेंगे, राइट, अल्मोड़ा में। और ये है आपका राजी, ये है थारू बोक्सा। तो इस तरह से आपको map में इन चीज़ों को देखते चलना है और प्रैक्टिस करना है। इस वीडियो का पूरा जो एक हम कहें कि एम है वो ये है कि आप लोगों को ये map किस तरह से यूज़ करने हैं वो बताना इसका एम है। बाकी ये सारी चीज़ें हम अगली वीडियो में शॉर्टकट के ज़रिए भी देखेंगे और उसके बाद थोड़ा डिटेल में भी देखेंगे इनके बारे में, सारी चीज़ों के बारे में। अब देखते हैं यहाँ से, यहाँ पे आप लोगों को मिलेंगे झिलमिल। अब हम जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं और सन, संरक्षित, तो उन चीज़ों को हम देखेंगे ना। नीचे है आपका झिलमिल, तो झिलमिल कहाँ पर है आपका? हरिद्वार में। अब आगे चलते हैं, यहाँ पे आपको किसो बांध देखने को मिलेगा। थोड़ा सा इसको जूम करके देखिए, ये है आपका किसो बांध। किसो बांध जो है वो टोंस नदी पर है। मोतीचूर जो टाइगर रिजर्व है वो 35 में बना था, इसलिए यहाँ पर मैंने शॉर्टकट लिखा है 35 जो है 35 मोतीचूर के लड्डू। इस तरह से आपको याद रख सकते हैं आप। उसके बाद है आपका कालसी, कालसी के बाद आपको आसन याद रखना है। ऊपर चलते हैं मनेरी भाली, मनेरी भाली और भिलंगना। मनेरी भाली जो योजना है वो आपकी भागीरथी पर है और यहाँ से जो भागीरथी और भिलंगना नीचे आती हैं और यहाँ पर आपको ये टिहरी डैम देखने को मिलता है टिहरी में, राइट। फिर है आपका नरेंद्र नगर। नरेंद्र नगर में सबसे ज़्यादा जो बारिश का रिकॉर्ड था वो रिकॉर्ड किया गया था, तो इसलिए यहाँ पर लिखा हुआ है। और फिर अगर आप इधर को ट्रैवल करते हैं तो गोरखिया, मलारी और आ, किमनी जो हैं वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी। ट्रेल पास जो दर, दर्रा है वो मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था दर्रे के बारे में। तो यहाँ पर अगर ट्रेल पास आपको याद रखना है कि किस किस के बीच में है तो आपको इसे सिंपली बोलना है ट्रेल बाप, ट्रेल बाप। तो ये बागेश्वर और पिथौरागढ़ के बीच में है। ये बागेश्वर हो गया आपका, ये पिथौरागढ़ हो गया। तो ट्रेल बाप, इस तरह से आप इसे याद रखेंगे, ट्रेल बाप। यहाँ से आप बाहर की तरफ देखिए कि मिलम, लिपुलेख और दारमा आप लोगों को देखने को मिलेंगे। सारी चीज़ें हम शॉर्टकट के जरिए बाद में करेंगे। बनकोट, लिपुलेख, मानसरोवर यात्रा जो है वो लिपुलेख दर्रे से होते हुए करते हैं, इसलिए यहाँ पर लिखा हुआ है। बेनीनाग नीचे शारदा और काली नदी का जो संगम बनेगा उस पर हमें मिलता है जौलजीबी।
ध्यान से इसे देखिए, जो मैंने छोटी छोटी यहाँ पर नदियों के लिए ये मार्क बनाए हैं कि किस तरह से आप लोगों को इसे करना है। ओके, और यहाँ पे आपका है अलकनंदा पे उत्यासु बांध, तो आपको बहुत ज़्यादा इसमें सोचना नहीं पड़ेगा कि जो उत्यासु बांध है वो कहाँ पर है। तो उत्यासु बांध आपका कहाँ पर है? पौड़ी में है। तो लाखू, ल्वेथाप, उरेडा, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिलेंगी और अल्मोड़ा में। और यहाँ पर बिनसर जो वन्य जीव है, ध्यान दीजिए जो पौड़ी से हैं यूजुअली वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि जो बिनसर है वो एक्चुअल में हम हम लोग बिनसर एक प्लेस है, मंदिर है काफ़ी फेमस यहाँ पर पौड़ी में। तो यूजुअली अगर पूछा जाएगा कि बिनसर वन्य जीव का जो है वो कहाँ पर है, तो हम क्या करेंगे कि यूजुअली हम उसे पौड़ी में सोच लेते हैं, लेकिन वो आपका है अल्मोड़ा में। आपको ध्यान रखना है इस चीज़ के बारे में। तो इसके साथ ये वाला map जो है वो भी हमने प्रैक्टिस कर लिया है। अगले map में चलते हैं। ये मैंने आप लोगों को पहले बताया है कि ये आप बना लीजिए और बनाने का तरीका भी मैंने आप लोगों को बता दिया है। इसे आप ज़रूर प्रैक्टिस कीजिए। आप लोगों को इसे प्रैक्टिस करने के बाद बहुत अच्छे से जो उत्तराखंड से रिलेटेड चीज़ें हैं वो आप लोगों को अच्छे से याद होनी शुरू हो जाएंगी। अब कुछ चीज़ें हैं जो आ, ये पुरानी हम कहें कि आ, जो ऐतिहासिक चीज़ें मिली हैं वो उन चीज़ों से रिलेटेड हैं। तो आप लोग यहाँ से देखिए कि हुडली, ओके हुडली, तो नीली हुडली से आप याद रखेंगे। तो आपको कुछ फैक्ट जो मैं बाद में आप लोगों को बताऊंगा वो आपको यहाँ से याद हो जाएंगे। ओके, तो फलसीमा, पेटसाल, लुईथाप और लाखू, ये देखिए लोकेशन आपको यहाँ पर इनकी मिलेगी। तो आप लोग इनके कार्ड्स भी बना सकते हैं और फिर इन उन कार्ड्स को उठाकर आपको क्या करना है, उस पर्टिकुलर प्लेस में रखते हुए जाना है कि कौन से ये कौन से ज़िले में ये चीज़ें हमें मिली हैं। यहाँ पे है आपकी, इसे जूम कर लेता हूँ थोड़ा सा, ये है। तो यहाँ पर है आपका मलारी, गोरखा गुफा और किमनी गांव। तो किमनी गांव यहाँ पर आपको पाँच किलो का जो क्या मिला था, तो यहाँ पे लिखा है मैंने पाँच किलो मलाई, ऑलराइट, पाँच किलो मलाई। तो पाँच किलो मलाई इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि यहाँ पे जो पाँच किलो का जो मुकुट मिला था, ऑलराइट, वो सोने का था, इसलिए यहाँ पर मैंने पाँच किलो मलाई लिखा है जिससे कि याद रहे। और बनकोट में आठ कोट बने, बनकोट में आठ कोट बने। आठ कोट से आप लोगों को याद रहेगा कि यहाँ पर जो आठ ताम्र आकृतियाँ मिली थी, मानव आकृतियाँ मिली थी, वो बनकोट में मिली थी। तो मैंने लिखा है कि आठ कोट बने, तो इससे आप लोगों को याद रहेगा बनकोट में मिली है। उसके बाद आता है बेनीनाग, और कुछ यहाँ पे शॉर्ट में मैंने लिखा है कि हिमवंत जो नाम है वो भी आपका उत्तराखंड का है। और हिमवंत नाम जो लिखा गया था वो आपको बौद्ध साहित्य में देखने को मिला और सबसे पहले जो उत्तराखंड का उल्लेख मिलता है वो ऋग्वेद में मिलता है और मानस खंड और केदार खंड दो पार्ट में बांटा गया है उत्तराखंड को। तो जो इस तरफ का एरिया है उसे हम केदारखंड कहते हैं और इधर आपका ये है आपका मानस खंड, अलकापुरी, और इसे मनु का निवास भी माना गया है। तो यहाँ पर थोड़ा सा मैंने इसे एग्जैक्ट करने की कोशिश की है कि आप लोग इसे याद रखिए कि क्योंकि ये हम पौराणिक बातें कर रहे हैं उत्तराखंड के बारे में। तो हरिद्वार से हिमालय को केदारखंड कहा जाता है और नंदा देवी पर्वत से कालगिरी को मानसखंड कहा गया है। ये आप लोग इसे ऑलरेडी देख चुके हैं। लाखों लेता फल से फल सीमा और कसार देवी और पेटसाल। नीचे आपका है चंपावत। नेक्स्ट map में चलते हैं। ये map आपको आ, अगर हो सके तो आप फाइव मिनट और टेन मिनट डेली आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपका जो उत्तराखंड है वो बहुत अच्छा आपकी उसकी नॉलेज हो जाएगी। यहाँ पर हमारी सारी जो नदियाँ हैं इनके बारे में हम अब अभी आगे बात करेंगे। इसके बारे में पूरी शॉर्टकट के साथ मैं आप लोगों को बताऊंगा। जो नेक्स्ट map है ये आप लोगों को ऑलरेडी समझ में आ जाएगा जो हम नेक्स्ट उसमें करने वाले हैं। तो धीरे धीरे आप सारे मैप्स को एक साथ देखेंगे। जैसे कि यहाँ पर आप देखेंगे किसो बांध है, यहाँ पे आपको झिलमिल हो गया, किसो बांध हो गया और उत्यासु बांध हो गया। ये map मैंने ऑलरेडी आप लोगों को आगे डिस्कस करवा दिया है। ये थोड़ा सा बड़ा map था, उसे मैंने छोटा करके वहाँ पर बताया है, विनोग। ऑलराइट, अब आ जाते हैं यहाँ पर। ये जो है इससे काफ़ी क्वेश्चंस बनते हैं तो इसे हम एक बार देख लेते हैं। और तो सबसे पहले हम अलकनंदा, अलकनंदा से शुरू करते हैं। अलकनंदा के बाद अलकनंदा जब आगे चलती है तो यहाँ पर आपको एक प्लेस मिलेगा लक्ष्मण गंगा। उसके बाद है आपका केशव प्रयाग। केशव प्रयाग कहाँ पर है? सरस्वती वहाँ पर मिलती है। लक्ष्मण गंगा यहाँ से मिलेगी आप, गंगा मिलेगी आपको। और उसके बाद आपको यहाँ से सरस्वती मिलती है तो केशव प्रयाग बनता है। तो इसका शॉर्टकट मैं आप लोगों को बताऊंगा अभी कि इसको किस तरह से आप लोगों को याद रखना है। तो पश्चिमी धौल गंगा मिलती है तो धौली गंगा, तो आपका विष्णु प्रयाग बनता है। फिर आपका नंदाकिनी, नंदाकिनी में नंद प्रयाग बनता है। ये आपको इजीली याद हो जाता है क्योंकि नंदाकिनी से नंद प्रयाग। ओके, कर्ण प्रयाग में आपकी पिंडर नदी मिलती है और जो मंदाकिनी है जहाँ पर मिलती है वो है आपका रुद्रप्रयाग। और आगे जाके आपको भागीरथी, तो उसे हम देवप्रयाग के नाम से जानते हैं और आगे जाके ये गंगा के नाम से बन जाएगी। अब इसे याद कैसे करना है, ये है आपका इसका शॉर्टकट या आप इसे फॉर्मूला बोल सकते हैं। तो इसे इस तरह से आपको याद रखना है। अलका के केश, अलका के केश बापू ने काटे रूम में, तो वो देवप्रयाग भागी, ठीक है। अलका के केस बापू ने, यहाँ पे बप्पू लिखा हुआ है तो आप इसे इस तरह से याद रख सकते हैं, लेकिन आपको इसे लिखना बप्पू है, ऑलराइट, हर बार इसे बप्पू ही लिखना है बापू की जगह, तो आपको फिर याद रहेगा चीज़ें। एक बार आप इसे बहुत अच्छे से याद करने की कोशिश कीजिए। तो सबसे पहले कहाँ पे मिला है अलका के, तो हम अलका से आ से आपका अलकनंदा हो गया, उसके बाद आपका लक्ष्मण गंगा यहाँ पर मिलती है। उसके बाद आपका केस, तो केस से आपका हो गया केशव प्रयाग में आपको क्या मिल रही है, यहाँ पे आप एक लाइन खींचिए इसी तरह से और उस लाइन पे आप बार बार प्रैक्टिस कीजिए। जैसे ऐसे लाइन आपने खींची नीचे को, अब आप इस तरह से जोड़ते हुए चलिए तो आपको पता चलेगा, ऑलराइट, एक एक करके। तो अलका अलकनंदा हो गया आपका, यहाँ पे हो गया लक्ष्मण गंगा, फिर हो गया केस केशव प्रयाग और सरस्वती, फिर हो गया बापू, तो बापू से विष्णु प्रयाग और पश्चिमी धौल गंगा, फिर है ने, और ने में मैंने सिर्फ यही लिखा है, छोड़ दिया है, बापू ने एक ही लिखा है, इसलिए लिखा है क्योंकि न और न ये क्या है आपका नंद प्रयाग एक ही है, तो नंद नंद से आपको याद आ जाएगा कि नंदाकनी से नंद प्रयाग है। और कर्ण प्रयाग, कर्ण प्रयाग में क्या है आपका पिंडर, ठीक है, कांटे, और फिर है आपका रूम में, ठीक है, रूम, रुद्रप्रयाग, मंदाकिनी। तो यहाँ पे आपको कांटे से आपको थोड़ा सा इसे इमेजिन करना है कि यहाँ पे आपको, अब हम इसे कापे नहीं लिख सकते, लेकिन कांटे इसे सिर्फ हिंट लेने के लिए लिखा हुआ है। तो यहाँ पे आपको हो जाएगा कर्णप्रयाग पिंडर, और फिर आपका हो जाएगा नीचे रूम में, तो रूम में तो रुद्रप्रयाग और आपकी मंदाकिनी, तो रुद्रप्रयाग में मंदाकिनी हो गया, तो वो देवप्रयाग भागी, तो देवप्रयाग भागी, तो यहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि जो भागीरथी है वो देवप्रयाग में मिलती है और फिर उसका नाम गंगा हो जाता है। तो ये सारे आपके map हैं और इन सारे मैप्स को आपको अच्छे तरीके से प्रैक्टिस करते हुए चलना है और आप लोगों को ये काफ़ी हेल्प करेंगे उत्तराखंड का जीके जो है उसे समझने के लिए। अभी हम इन डेप्थ जो जीके पढ़ेंगे उसमें धीरे-धीरे आप लोगों को ये सारी चीज़ें, ये बहुत ज़्यादा नहीं है लेकिन ये आप लोगों को अंडरस्टैंडिंग जो है आप लोगों की ज़रूर इससे बढ़ेगी। With this we end this video, see you in next video.